दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Realme 11 Pro 5G smartphone के बारे में जैसे कि आप सबको पता है कि ये phone बहुत ही कम budget में काफी अच्छा specification प्रोवाइड करने वाला है इस phone में 200 Megapixel का triple rear camera देखने को मिलेगा और इसके अलावा MediaTek का powerful chipset एंड बहुत ही कमाल के aspects and feature इसमें देखने को मिलेगा तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इसी phone के सभी confirm details के बारे में इसके अंदर क्या aspects देखने को मिलेगा और ये phone कितने price में इंडिया के अंदर देखने को मिलेगा तो अगर आप इन सभी details के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को अंदर तक देखते रहिए इस Realme 11 Pro 5G में 6.7 इंच का Full HD Plus Super AMOLED को डिस्पले देखने को मिलेगा और इसमें 120 Hz का High Smooth Rate Corning Gorilla Kast का Protection HDR10 का support और साथ में In Display Fingerprint Sensor देखने को मिलेगा तो Display Wise देखा जाए तो ये फोन कमाल का होने वाला है और बात करें इस फोन के Highlighted Feature के बारे में तो जैसे मैं आपको बताया कि Triple Rear Camera है इसमें 200 Megapixel का Primary Camera है जिसमें Samsung का Sensor इस्तेमाल हुआ है और हम सब तो जानते हैं कि Samsung का Image और Video Quality काफी अच्छा देखने को मिलता है और कमाल की बात ये है कि इसमें 12 Megapixel का Ultra Wide and 12 Megapixel का Telephoto Lens भी देखने को मिलेगा जिसके मदद से आप 60X तक Zoom कर पाओगे तो ये फीचर काफी कमाल का होने वाला है और बात करें इसके Front Camera की तो इसमें Center Punch Hole के साथ 50 Megapixel का Selfie Camera देखने को मिलेगा और प्रोसेसर की बात करें तो इसमें MediaTek Diamond City 30-100 का प्रोसेसर देखने को मिलेगा और ये प्रोसेसर बहुत ही कमाल का है जिसमें आप Gaming वगेरा बड़े आराम से कर पाओगे और इसमें 5000 MHz के बैटरी के साथ 65W का Fast Charging Support देखने को मिल जाएगा तो फाइनली अगर हम बात करें इसकी प्राइज की तो इसका जो बेस बेरियंट है 8GB DM 120, 8GB स्टोरेज इसका प्राइज 20,000 से लेकर बाइसर के अंदर होगा बाकी अगर हम बात करें इस फोन की रिलीज डेट की तो ब्रैंड के तरफ से कोई अफिसियली लंच डेट निकल कर नहीं आजा है